Navjot Singh Sidhu हो गए आउट और अर्चना पूरन सिंह हो गई इन। क्या हो अगर हिस्ट्री अपने आप को रिपीट कर दे? क्या हो अगर अर्चना पूरन सिंह हो जाए आउट और नवजोत सिंह सिद्धू हो जाए in? Well, hello and welcome friends, मैं हूं आपके साथ Megha. A very warm welcome to our special program in which we will talk about all the buzz which is related to the Kapil Sharma show. एक ऐसा शो जो लोगों को हंसाता है, लोगों को हंसाते हंसाते रुलाता है। अगर उस शो को लेकर इतना बज़ क्रिएट होगा, ऑडियंस तो कंफ्यूज होगी ही। वेल गाइस, हैरानी की बात है, बज़ क्रिएट हो भी रहा है, still when it comes to T R P, Kapil का शो है काफी पीछे। अब जो टी आर पी पीछे रह गई है उसे आगे भी लाना पड़ेगा, जो पीआर टी आर पी का ग्राफ नीचे गिर गया है उसे ऊपर भी लेकर जाना पड़ेगा। और इसीलिए अर्चना पूरन सिंह के एग्जिट और सिद्धू सुनील के कमबैक को लेकर धमाकेदार खबरें आ रही हैं। Can you imagine? Navjot Singh Sidhu यानी कपिल के गुरु ताली ठोकने के लिए कहेंगे और रिंकू भाभी कहेंगी मेरे पति मुझे प्यार नहीं करते। What's the whole story? इस वायरल खबरों के पीछे क्या लॉजिक है, वो लॉजिक कितना लॉजिकल है, ये हम आपको with a very special report of us दिखाने जा रहे हैं। दिल थाम कर देखिएगा, क्योंकि कपिल शर्मा के अगर आप फैन हैं तो उनके शो से जुड़ी आ रही ये खबरें आपके लिए काफी जरूरी हैं। सुनिए जरा।
कॉमेडी किंग कपिल शर्मा के शो की टी आर पी का ग्राफ नीचे गिरता जा रहा है। कॉमेडी किंग कपिल शर्मा को लेकर अब लोगों के मन में एक नेगेटिव छवि बननी शुरू हो गई है, जिसके पीछे की वजह है टू मच ऑफ कॉमेडी। कितनी अजीब बात है, जिस कॉमेडी ने कपिल को बेताज बादशाह बनाया, फिलहाल वही कॉमेडी कपिल शर्मा पर भारी पड़ रही है। उसी कॉमेडी की वजह से कपिल को सोशल मीडिया पर लोग काफी ज्यादा टारगेट कर रहे हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं, कपिल शर्मा पर ये इल्ज़ाम लगाया गया है कि वो ज़रूरत से ज़्यादा ही मजाक उड़ाते हैं अर्चना पूरन सिंह का। कपिल पर ये इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि वो ज़रूरत से ज़्यादा अर्चना पूरन सिंह की खिंचाई करते हैं, जो किसी भी लिहाज से ठीक नहीं है। लोग कह रहे हैं कपिल से कि ये सब गलत है, ऐसी चीज़ें करना बंद कर दो। अब इस वक्त जो खबर आ रही है, हालांकि कंफर्म खबर नहीं है, लोगों ने कयास लगाने शुरू किए हैं और ये कयास ही लोगों को काफ़ी ज़्यादा परेशान कर रहे हैं। मिली जानकारी की माने तो अब लोगों ने ये कहना शुरू कर दिया है, कपिल शर्मा के शो से जा रही हैं अर्चना पूरन सिंह। जी हां, अर्चना पूरन सिंह की विदाई the kapil sharma show से होने जा रही है। अब अर्चना की विदाई के पीछे की वजह क्या है, कह पाना यहाँ हमारे लिए काफी ज्यादा मुश्किल है। दरअसल हुआ कुछ इस तरह से कि अर्चना पूरन सिंह खुद कहती हैं कि वो हमेशा के लिए इस शो से नहीं जुड़ी थी, कुछ एपिसोड्स के लिए जुड़ी थी। जब सिद्धू को रिप्लेस किया था अर्चना ने और जब सिद्धू को रिप्लेस करने का सवाल उनसे किया गया तो अर्चना पूरन सिंह ने कहा कि मैं हमेशा के लिए यहाँ नहीं जुड़ रही हूँ, कुछ एपिसोड्स के लिए जुड़ रही हूँ। और अब सोशल मीडिया के माध्यम से ये कहा जा रहा है अर्चना की विदाई का समय आ गया है, शो से अर्चना के जाने की घड़ी आ गई है। अब आप सोच रहे होंगे कि अगर अर्चना चली जाएंगी तो यहाँ पर भला गाड़ी कैसे आगे बढ़ पाएगी, अगर अर्चना चली जाएंगी तो भला यहाँ किस तरह से सारी चीजें आगे बढ़ेंगी। पहले ही शो की टी आर पी गिर रही है, अगर अर्चना चली गई तो शो की टी आर पी ऊपर कैसे जाएगी, हम आपको बताएंगे ये भी बात। दरअसल अर्चना पूरन सिंह के जाने के बाद नवजोत सिंह सिद्धू जो अपने कुछ एपिसोड्स को छोड़कर गए हैं, नवजोत सिंह सिद्धू जिनके कुछ एपिसोड्स की शूटिंग अभी बाकी है, कुछ कमिटमेंट्स बाकी हैं, कहा जा रहा है कि नवजोत सिंह सिद्धू अर्चना के जाने के बाद अपने उन कमिटमेंट्स को पूरा करेंगे। और तो और सिद्धू की वापसी की खुशी अभी मत बनाइए, क्योंकि हम आपको एक और गुड न्यूज़ देंगे। सुनील ग्रोवर, आप सबकी चहेती रिंकू आंटी भी कपिल के शो में वापस आ सकती हैं। रिंकू आंटी भी कपिल के शो में एक बार फिर से आ सकती हैं, क्योंकि सुनील ग्रोवर कपिल के साथ अपने रिश्ते को एक मिठास की ओर लेकर जाना चाहते हैं। सुनील ग्रोवर कपिल शर्मा के साथ अपनी दोस्ती को एक बार फिर से शुरू करवाना चाहते हैं और इसीलिए नाराजगी छोड़कर the kapil sharma show का हिस्सा बन सकते हैं। कहा यह भी जा रहा है कि सुनील ग्रोवर ने ये जो मन बदला है, उनका मन बदलने के पीछे की सबसे बड़ी वजह सलमान खान भी हैं, क्योंकि सलमान सुनील काफ़ी अच्छी बॉन्डिंग शेयर करने लग गए हैं। तो सलमान खान ने ही सुनील ग्रोवर को मनाया और उन्हें कहा कि पुराना जो कुछ भी हुआ उसे भूल जाओ, आगे बढ़ो और आगे बढ़कर एक बार फिर से कपिल के साथ अपनी दोस्ती को एक नया चांस दो। हालांकि आपको बता दें, ये खबरें हैं जो सोशल मीडिया के माध्यम से कही जा रही हैं, कुछ में सच्चाई है, कुछ महज कयास है, लेकिन ये बात सच है archana puran Singh permanent replacement नहीं थी, कुछ एपिसोड्स के लिए आई थी। नवजोत सिंह सिद्धू के कुछ एपिसोड्स की कमिटमेंट बाकी है, तो रिप्लेसमेंट अगर होता है तो अर्चना के जाते ही सिद्धू और सुनील ग्रोवर ये दोनों ही कपिल शर्मा के शो से जुड़ जाएंगे, जो टी आर पी के लिहाज से एक स्मार्ट मूव होने वाला है, क्योंकि ग्यारह दिसंबर से कपिल शर्मा इस शो से ब्रेक लेने वाले हैं और फिर जनवरी के फर्स्ट वीक में लौटेंगे। तो ये जो दो हफ्ते का वक्त है जो कपिल के बिना इस शो में नजर आएगा, कहीं इन दो हफ्ते कुछ बड़ा ना हो जाए, कहीं शो पर इसका बुरा असर ना पड़ जाए, इसीलिए ये फैसला लिया जा सकता है। फैंस की अगर बात करें तो इस पूरे मुद्दे पर फैंस का मिला जुला रिस्पॉन्स है। कई लोग हैं जो काफ़ी ज़्यादा खुश हैं क्योंकि सुनील ग्रोवर आ रहे हैं, वहीं कई लोग हैं जो काफ़ी ज़्यादा खफा हैं क्योंकि उनके साथ नवजोत सिंह सिद्धू आ रहे हैं। दरअसल देश को लेकर नवजोत सिंह सिद्धू की ये जो बयान आ रहे थे उसे लेकर आज भी लोग सिद्धू को देशद्रोही की नज़र से ही देखते हैं। तो ये लोग सिद्धू की वापसी पर खुश नहीं हैं, लेकिन सुनील ग्रोवर की वापसी उन्हें काफ़ी ज़्यादा खुश अब भी कर रही है।
सो गाइस, देखा आपने, सिद्धू सुनील की एंट्री को लेकर काफी हद तक लोग कंफर्म हो चुके हैं, लेकिन लोगों में पूरी तरह से खुशी नहीं है। सुनील को लेकर लोग एक्साइटेड हैं, सिद्धू को लेकर लोग गुस्सा है। व्हाट्स your opinion? नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। Now moving on to another update. यहाँ पर कपिल शर्मा के शो की कोई ना कोई वीडियो आए दिन ट्रेंडिंग में रहती है। आए दिन कॉमेडी किंग किसी ना किसी ट्रेंडिंग वीडियो को लेकर चर्चा बटोर जाते हैं। टी आर पी में नंबर वन बने या ना बने, ट्रेंडिंग नंबर वन जरूर बन जाते हैं। तो इस बार ये कौन सी वीडियो है? पति पत्नी और वो की स्टार कास्ट के साथ कपिल ने मस्ती की, उसी के दौरान का ये वीडियो है। ये वीडियो क्या कहता है, सुनिए जरा।
तो भाई कपिल शर्मा का ये जो वीडियो काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड हो रहा है, वो वीडियो दरअसल पति पत्नी और वो की जब स्टारकास्ट आई सेट पर उस दौरान का है। इस वायरल वीडियो में कपिल भूमि पेडनेकर, अनन्या पांडे और कार्तिक आर्यन से पूछते हैं, खाना खाने के बाद कभी उंगलियां चाटी हैं, जिस पर कार्तिक आर्यन उन्हें ज़बरदस्त जवाब देते हैं। कार्तिक आर्यन जो हैं उनका जवाब सुनकर हर कोई हंस पड़ता है। सवाल पर भूमि पेडनेकर, अनन्या पांडे और कार्तिक आर्यन ने हामी भरी और कार्तिक आर्यन ने कहा, अपनी उंगलियां या दूसरों की। ये जवाब सुनकर वहां मौजूद सभी लोग हंस पड़े और अपनी हंसी को रोक नहीं पाए। बता दें आपको, कपिल शर्मा के शो के दौरान का हर दिन कोई ना कोई क्लिप है जो ट्रेंड होता है। अभी कपिल जो भी कुछ करते हैं वो वायरल ही हो जाता है क्योंकि वो एक तरह से बड़ी पर्सनैलिटी बन चुके हैं। यही वजह है कि उन्हें कॉमेडी किंग कहा जाता है। आए दिन कपिल शर्मा का कोई ना कोई वीडियो ट्रेंड में रहता है। बहुत जल्द कपिल पापा बनने वाले हैं। उनके पापा बनने को लेकर लोग काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हैं। उनके पापा बनने को लेकर लोग काफ़ी प्यारी प्यारी बातें कर रहे हैं। उनके पापा बनने को लेकर फैंस के बीच एक अलग ही लेवल की खुशी महसूस की जा रही है और इसी खुशी के बीच में, इसी खुशी से हटकर कपिल के शो से आ रहा ये बस, जिसमें रिप्लेसमेंट का भी जिक्र है, जिसमें कपिल को लोगों ने नसीहत दी है कि बदतमीजी थोड़ी कम कर ले। अब देखना होगा लोगों की नसीहत कपिल मानते हैं या कपिल जैसे हैं वैसे ही रहते हैं।
सो गाइस, देखा आपने, कपिल जो है कॉमेडी किंग का ताज अपने सर पर सजा कर रखना चाहते हैं और इसीलिए हर वो मुमकिन कोशिश करेंगे लोगों को हंसाने की जो उन्हें किंग ही बनाए रखे, भले उसके लिए कपिल को थोड़ा क्रिटिसिज्म क्यों ना झेलना पड़े। फिलहाल के लिए गाइस, आज के लिए इस खास प्रोग्राम में इतना ही। Now it's time for us to say bye bye to all of you. We will meet you guys soon, but till then subscribe to our channel and stay updated.